हरे कृष्ण। हनुमान जयंती भगवान श्री राम के महान भक्त चिरंजीवी हनुमान जी के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो त्रेता युग में अवतरित हुए थे। महाकाव्य रामायण के अनुसार हनुमान जी एक बहुत ही विशेष और महत्वपूर्ण पात्र है। नवधा भक्ति में भक्ति के 9 अलग अलग प्रकार या भाव का वर्णन किया गया है, जिसमें से हनुमान जी सेवा भाव के आदर्श है। हनुमान जी को भगवान शिव और वायुदेव का आंशिक अवतार माना जाता है। पुराणों के अनुसार हनुमान जी अंजनीय नामक एक मादा बंदर के पुत्र है, जो पूर्व जन्म में स्वर्ग की दिव्य अप्सरा थी और उनके पुत्र थे वानर राजा केशरी। वायुदेव की मदद से भगवान शिव के ऊर्जा को अंजनी माता के गर्भ में स्थापित किया गया। कई पुराणों में यह भी कथा है कि पुत्र कामेश यज्ञ द्वारा प्राप्त हुआ फल, जिसे माता कौशल्या ग्रहण कर रही थी, उस समय गरुड़ जी ने उस फल की एक बूंद को छीनकर उसे माता अंजनी को दिया। हनुमान जी का जन्म कर्नाटक राष्ट्र के हम्पी शहर में हुआ था, जो पहले किष्किंधा राज्य था। हनुमान जी एक बड़े ही विशेष बालक थे। वह बड़े शरारती थे और सारी शक्तियों से सशक्त थे। बचपन में उन्होंने एक बार सूर्य को देखकर उसे फल समझ लिया और उसे खाने के लिए उनकी ओर बढ़ने लगे। यह देखकर इंद्रदेव ने उन पर वज्र से प्रहार किया, जिससे उनका जबड़ा घायल हो गया। तब से उनका नाम हनुमान पड़ गया। हनु का अर्थ है जबड़ा और मान का अर्थ है खंडित होना। ब्रह्मा जी ने भी हनुमान जी को श्राप दिया था। श्राप यह था कि वह अपनी सारी शक्तियों को भूल जाएंगे, परंतु याद दिलाने पर उन्हें उन शक्तियों का ज्ञात होगा और वह उस शक्तियों को भगवान की सेवा में लगाएंगे। किष्किंधा कांड में यह वर्णन है, जहाँ हनुमान जी पहली बार अपने भगवान प्रभु श्री राम और लक्ष्मण से मिलते हैं। सुग्रीव जो अपने भाई से भयभीत होकर किष्किंधा राज्य में शरण लिए बैठा था, उसने भगवान श्री राम को और लक्ष्मण को देखकर यह समझा कि वो वाली द्वारा भेजे गए कोई दूत है। उन्होंने हनुमान जी से कहा कि वह जाकर उनसे पूछे कि वह कौन है। हनुमान जी ने एक बूढ़े ब्राह्मण का वेश धारण किया और भगवान श्री राम के समक्ष गए, परंतु भगवान श्री राम के प्रति उनका आकर्षण इतना था कि वो अपने उस वेश को ज़्यादा देर धारण नहीं कर पाए और वह अपने असली रूप में आ गए।
तो यह था भगवान श्री राम और हनुमान जी का पहला मिलन। सुंदरकांड में हनुमान जी की वीरता का वर्णन किया गया है, जहाँ पर वह माता सीता से मिलते हैं और उन्हें प्रभु श्री राम का संदेश देते हैं। रावण को सबक सिखाने के लिए हनुमान जी उसे चेतावनी के रूप में उसकी आधी लंका को जला देते हैं। कहते हैं कि हनुमान जी इतने बलशाली थे कि आधी लंका वो स्वयं ही नष्ट कर चुके थे। राज्य अभिषेक के दौरान माता सीता ने हनुमान जी को सम्मानित करने के लिए एक मोतियों की हार उन्हें भेंट दी। हनुमान जी ने उस हार को लेकर उसकी एक एक मोतियों को तोड़कर उसे फेंकने लगे। उनके इस कार्य का जब कारण पूछा गया तब उन्होंने कहा, क्योंकि इस मोतियों की माला में कहीं भी भगवान श्री राम नहीं है तो यह व्यर्थ है, मेरे किसी काम के नहीं है। एक मंत्री ने हनुमान जी से पूछा, हनुमान जी, क्या आपके शरीर में भगवान श्री राम है? और अगर नहीं है तो क्या आपका शरीर व्यर्थ है? यह सुनते ही हनुमान जी ने तुरंत अपना सीना खोल दिया। सब आश्चर्यचकित हो उठे, क्योंकि उनके हृदय में भगवान श्री राम और माता सीता की छवि दिखाई पड़ रही थी। एक और ऐसी कहानी आती है जहाँ पे भगवान श्री राम और हनुमान जी के प्रेम संबंध को अच्छे से जाना जा सकता है। एक बार नारद जी भगवान श्री राम को मिलने अयोध्या आए। उन्होंने भगवान श्री राम से पूछा, प्रभु, ऐसे कौन से भक्त हैं जो आपको सदैव याद करते रहते हैं? उस पर भगवान श्री राम ने नारद मुनि को एक किताब निकाल कर दी जिसमें सारे भक्तों का नाम था, परंतु उसमें हनुमान जी का नाम कहीं नहीं था। यह देखकर नारद मुनि विचार में पड़ गए। उन्होंने भगवान से पूछा, भगवान, ये कैसे संभव है कि इस किताब में हनुमान जी का नाम कहीं नहीं है? तब भगवान ने मुस्कुराए और दूसरी किताब निकालकर नारद जी को दिखाया। उस किताब में हनुमान जी का नाम सबसे पहले लिखा था। तब भगवान ने कहा, नारद जी, ये वह किताब है, इसमें उन भक्तों के नाम है जिन्हें मैं सदैव याद करता हूँ। इससे हम समझ सकते हैं कि हनुमान जी भगवान श्री राम के लिए कितने श्रेष्ठ हैं और उसी तरह भगवान श्री राम हनुमान जी के लिए कितने श्रेष्ठ थे। आइए एक साधक होने के नाते हम सब हनुमान जी से यह प्रार्थना करते हैं कि जिस प्रकार उनके जीवन में भगवान श्री राम, उनका नाम और उनकी सेवा सर्वश्रेष्ठ है, उसी प्रकार हम सब अपने जीवन में भगवान की भक्ति को सर्वश्रेष्ठ रखें और अपनी प्रतिभा और अपनी क्षमता को भगवान की सेवा में पूरी तरह से उपयोग कर सके। जय श्री राम।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन। इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा DTH operator से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें 8767845845।